नमस्कार, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में हम लोग कुल तीन स्टॉक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। पहला नाम है Lic, दूसरा yes bank और तीसरा IRFC। IRFC भी एक सरकारी कंपनी है, इसके बारे में भी बात होगी, लेकिन शुरुआत करते हैं Lic से। देखिए, Lic हाल के दिनों में चर्चा में नहीं आई है। जब से इस कंपनी का आईपीओ आया है तब से ये स्टॉक हमेशा चर्चा में रहता है। आईपीओ के समय इस स्टॉक के बारे में काफ़ी अच्छी अच्छी बातें कही जा रही थी, लेकिन हम जानते हैं कि आईपीओ के समय से यदि अभी तक देखें तो तकरीबन पैंतीस परसेंट ये स्टॉक टूट चुका है। निवेशक इस कंपनी के अभी कुछ दिन पहले तक काफ़ी डरे हुए थे, लेकिन इस कंपनी के मैनेजमेंट ने समय समय पर निवेशकों को मनाने के लिए निवेशक इस स्टॉक से बाहर नहीं निकले, इसके तमाम बंदोबस्त भी किए हैं। आपने कुछ दिन पहले सुना होगा कि Lic डिविडेंड और बोनस भी देने जा रही है, लेकिन मैं आपको बताता हूं, आपको Lic में डिविडेंड और बोनस के सहारे नहीं रहना है। देखिए, Lic भारत की सबसे बड़ी बीमा कंपनी होने के साथ साथ देश की एक सबसे बड़ी इन्वेस्टर भी है। Lic का कमाई का, Lic के कमाई का बहुत बड़ा पैसा बड़े-बड़े कंपनियों में इन्वेस्टमेंट के तौर पर लगा हुआ है। Lic सिर्फ कंपनी में नहीं, रियल एस्टेट में भी इसका बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है। तो Lic के डूबने का या इसके शेयर प्राइस के नीचे जाकर बर्बाद हो जाने का कोई सवाल नहीं उठता है। कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट काफ़ी शानदार आए हैं, चौंकाने वाले आए हैं और इसके बदौलत कंपनी के शेयर प्राइस में ग्रोथ देखने को मिल रही है, तेज़ी देखने को मिल रही है। अब इसका शेयर प्राइस ऊपर की तरफ जाते हुए दिख रहा है। अभी हम लोग इस कंपनी के सितंबर क्वार्टर रिजल्ट के बारे में बात कर लेते हैं। इस क्वार्टर टू में कंपनी के जो टोटल रेवेन्यू प्राप्त हुआ, यानी कंपनी की जो टोटल कमाई हुई है वो एक लाख अड़सठ हज़ार करोड़ से बढ़कर दो लाख सोलह हज़ार करोड़ हो गया है, यानी कि तकरीबन कह सकते हैं डबल के आसपास इस कंपनी का इनकम होते हुए दिखा है। वहीं अगर प्रॉफिट की बात करें तो जहां पिछले क्वार्टर में इस कंपनी की प्रॉफिट सिर्फ थ्री डिजिट में थी, सिर्फ छः सौ तिरासी करोड़ के आसपास थी, वो इस बार बढ़कर फोर डिजिट में चली गई है, सॉरी फाइव डिजिट में चली गई। पंद्रह हज़ार नौ सौ बावन करोड़ रुपए का शानदार प्रॉफिट हुआ है इस कंपनी को। जहां सिर्फ छः सौ तिरासी करोड़ पिछले क्वार्टर में था, वहां से पंद्रह हज़ार नौ सौ बावन करोड़ रुपए का प्रॉफिट, ये मजाक नहीं है, ये हकीकत है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन और ऑपरेटिंग प्रॉफिट दोनों बढ़ा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट कहने का मतलब है कंपनी की जो मेन कमाई है, जो मेन बिजनेस है, उससे जो कंपनी को कमाई हुआ है उसकी बात कर रहे हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखिए, पहले क्वार्टर टू में ऑपरेटिंग प्रॉफिट जहां माइनस में था, वहां से अभी ये पॉजिटिव में आकर तकरीबन पंद्रह हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए का हो गया है। वहीं यदि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें परसेंटेज में, तो यह भी निगेटिव में था, लेकिन यह भी अभी बढ़कर सात परसेंट के आसपास पॉजिटिव में आ गया है। तो जब कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन दोनों बढ़ा है, इसलिए कंपनी का जो प्रॉफिट है ये इतना शानदार होते हुए दिखा है। और मैं फिर कहता हूँ, Lic लंबी रेस का घोड़ा है, समय देना है। आपने जब इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया होगा, चाहे आईपीओ के समय से यदि बात करें या बाद में स्टॉक लिया होगा, तो आपके मन में ये बात जरूर आई होगी कि Lic सरकारी कंपनी है, शेयर प्राइस में तेज़ी आने में समय लगता है। अब हम लोग बात करते हैं yes bank की। देखिए, yes bank का अभी प्राइस चल रहा है सत्रह अठारह रुपये के आसपास। काफ़ी ये सुनने को मिल रहा है कि yes bank का शेयर प्राइस अभी पचास रुपये के आसपास होते हुए दिखने को मिलेगा, लेकिन ऐसी कोई अपडेट नहीं है जिसके बेसिस पर कहा जाए कि yes bank में इतनी लंबी तेज़ी इतनी जल्दी आने वाली है। मैनेजमेंट का यह कहना है कि Lic का जो बैड लोन है, बैड लोन यानी कि ऐसा लोन जो ऐसी कंपनी को दे देना जो चुका नहीं पाते हैं, उस लोन से कंपनी मुक्त होने वाली है, यानी कि वो पैसा कंपनी को yes bank को रिकवर होने वाला है और ये इस साल के लास्ट तक होने की संभावना है। इस बेसिस पर हम इस, ये नहीं कह सकते हैं कि इस स्टॉक का प्राइस अठारह रुपये से पचास रुपये हो जाएगा। हाँ, इसमें तेज़ी आएगी क्योंकि इसके फंडामेंटल में भी सुधार होते हुए दिखा है। अभी जो क्वार्टर टू का रिजल्ट है उसमें इस बैंक का रेवेन्यू इक्यावन सौ पैंतीस करोड़ से बढ़कर चौवन सौ चौहत्तर करोड़ रुपया हो गया, यानी कि रेवेन्यू बढ़ा है। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि ये जो रेवेन्यू बढ़ा है अदर इनकम से बढ़ा है, कंपनी के मेन जो बिजनेस है उससे नहीं हुआ है, इसलिए कंपनी का जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट कम हुआ है पिछले क्वार्टर की तुलना में यदि बात करें तो। इस बैंक का पिछले क्वार्टर में जहां इस बैंक को टोटल प्रॉफिट हुआ था तीन सौ ग्यारह करोड़ रुपए का, इस क्वार्टर में देखेंगे तो कम होकर सिर्फ एक सौ तिरपन करोड़ के आसपास रह गया है। तो एक बात यहाँ आपको समझना होगा कि yes bank में भी आपको समय देकर चलना होगा, तब इसमें अच्छी खासी तेजी देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं IRFC के बारे में। देखिए इसका पूरा नाम होता है इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन। नाम में फाइनेंस लगा है, इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि ये इंडियन रेलवे को फाइनेंस करने वाली कंपनी है। यानी कि भारतीय रेलवे को जब जब किसी प्रोजेक्ट के लिए रुपये की ज़रूरत होती है तो IRFC कंपनी उसको रुपये मुहैया कराती है उसके अपने काम को करने के लिए। अभी खबर में यह इसलिए है IRFC क्योंकि 80 पैसे का डिविडेंड देने जा रही है यह कंपनी। अभी हाल ही में इस कंपनी ने डिविडेंड देना शुरू किया है इस और साल में दो बार डिविडेंड दे दी है। पिछले साल इसने डिविडेंड देना शुरू किया है, अभी पिछले बार सितंबर में इसने तिरसठ पैसे के आसपास डिविडेंड दिया है और अभी फिर से अस्सी पैसे के आसपास डिविडेंड देने जा रही है। और सत्रह नवंबर इसका एक्स डिविडेंड डेट है, यानी सत्रह नवंबर के पहले तक जिस व्यक्ति के पास इस कंपनी के शेयर रहेंगे उसी को डिविडेंड मिलेगा। आप अस्सी पैसा पर मत जाइए, अस्सी पैसा बहुत कम है, लेकिन ये भी तो देखिए इस कंपनी का शेयर प्राइस सिर्फ चौबीस पच्चीस रुपये के आसपास है। यहाँ से देखें तो तकरीबन तीन साढ़े तीन परसेंट के आसपास डिविडेंड यील्ड निकल कर सामने आता है, जो प्राइस के हिसाब से ठीक है। और IRFC भी एक सरकारी कंपनी है, IPO के समय से देखें तो इसका प्राइस पच्चीस छब्बीस रुपये के आसपास ही घूम रहा है। ये भी लंबी रेस का घोड़ा है। सरकारी कंपनियां जितनी होती हैं लंबी रेस का घोड़ा होती है, उसमें समय देना पड़ता है। तो यदि आपका इन्वेस्टमेंट है तो आप इस तरह के स्टॉक्स उबना नहीं है, आपको इसमें समय देना है, धीरज बना कर रखना है, तब आप पैसे कमा पाएंगे। उम्मीद करता हूँ तीनों कंपनियों के बारे में जो बातें मैंने आपको बताई, जो अपडेट बताई, वो आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। मन में कोई सवाल है तो मुझसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप भारत के सबसे नंबर वन प्लेटफॉर्म Angel One के साथ अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।